मैं मंजीत कुमार आज कच्छा पांच के बच्चों के लिए गड़ित विशे के अंतरगत अभ्यात प्रुनावर्ति का भाग छेले कर आया हूँ देखिए इस भाग में इसका पहला सवाल प्रिया ने 421 रुपे 25 पैसे की मिठाई 335 रुपे 50 पैसे का कपड़ा और 65 रुपे 8 पैसे की टौसी खरीदी बताईए प्रिया ने कुल कितना खर्च किया देखिए इस वारति प्रस्ट में आपको जोड़ना है चुकि जोड़ के पैसान यहां पर दी गई है कुल कितना खर्च किया जैनि कुल का मतलब जोड़ होता है ऐसे सभी बाति प्रस्ट जिसके अंत में या आप कह सकते हैं जिनका अंतिन जो वाक्य होता है उस वाक्य में अगर कुल सब्द दे दिया जाए तो वहां पर आपको जोड़ना ही होता ह तो यहां पर आपको जोड़ना है देखिए प्रिया ने कौन-कौन सी वस्तवे मिठाई, कपड़ा और तौफी खरीदी हैं उनका मूले भी दिया गया है तो पहले नमबर पे हम लिख लेंगे प्रिया ने मिठाई खरीदी कितने की खरीदी 421 रुपे 25 पैसे की पिर दूसर नमबर पे कपड़ा खरीदा था तो पिरिया ने कपड़ा खरीदा बराबर 335 रुपे 50 पैसे का यहां लिख लिया जाएगा तीसे नमबर पे उसमें टौफी खरीदी तो उसको लिख लेंगे प्रिया ने टौफी खरीदी बराबर 65 रुपे 8 पैसे की अब तीनों जो वस्त लिख लेंगे हाँसिल यहाँ से एक आगया है अब दो में पांच जोडेंगे तो सात हो जायेगा सुन को जोडेंगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा 7 ही रहेगा और तो पीछे से जो जोड लेंगे 7 में तो 8 हो जाएगा तो यहाँ से हांसिल एक आ गया है, दो और तीन को जोड़ेंगे, तो पांच हो जाएगा, छे को जोड़ेंगे पांच में, तो ग्यारा हो जाएगा, ग्यारा हमें एक हांसिल जोड़ेंगे, तो बारा हो जाएगा, बारा का दो लिख दिया जाएगा, हांसिल यहां से भी एक आ जाएगा अब 4 और 3 जोड लेंगे फिर एक हांसिल को जोड देंगे तो आथ हो जाएगा यानि 4 और 3 साथ और एक हांसिल जोड लिया तो हो गया आथ तो यहाँ पर 821 रुपे 83 पैसे का उसने कुल सामान खरीदा अब देखिए अगला सवाल है एक मीटर कपड़े का मूल 2876 रुपे है 16.5 मीटर कपड़े का मूल ज्यात कीजिये तो यहाँ पर देखिए पहले एक मीटर कपड़े का मूल दिया है और इधर 16.5 मीटर कपड़े का मूल ज्यात करना है तो प पहले एक मीटर है, फिर 16.5 मीटर है, ज्यादा दिया गया है कपड़ा, तो ज्यादा के लिए क्या करेंगे, गुड़ा करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे, एक मीटर कपड़े का मूले बराबर 2876 रुपे, तो 16.5 मीटर कपड़े का मूले बराबर 2876, अभी हमने बताया था, इनके बीच गुड़ा होगा यानि ये जो मात्रा दी गई है जो इसकी लंबाई दी गई है कपड़े की वो 16.5 है और जो मूले है इन दोनों के बीच यानि आपस में गुड़ा कर दिया जाएगा तो 2876 गुड़े ये 16.5 ज्यादा है तो गुड़े में आ जाएंगे तो 16.5 हो हो जाएगा अताह 16.5 मीटर कपड़े का कपड़े का मूले 47,454 रुपए होगा 47,454 रुपए हो जाएगा देखे सवाल नमबर 20 है एक दस्ते में 24 कागज होते हैं 1080 कागजों से कितने दस्ते बनेंगे तो यहाँ हम एक एक नियम लगा सकते हैं चूंकि 24 कागज से बनते हैं वराबर एक दस्ता इसलिए एक कागज से बनेगा बराबर एक बटा 24 दस्ता इसलिए एक हजार असी है ना तो यहाँ लिख लेंगे इसलिए एक हजार असी कागज से बनेंगे बराबर एक बटा 24 गुड़े अब यह ज्यादा है तो यहाँ पे गुड़े में आ जाएगा एक हजार असी तो देखे 24 एक के 24 24 चोके 96 और 108 से 96 गए तो बच गए 12 और यहाँ हो जाएगे 120 यहनी 24 पंचे 120 बराबर 45 दस्ते 45 दस्ते आ गए अब देखे अताह एक हजार असी कागज से कागजों से 45 दस्ते बनेंगे फिर देखे सवाल नंबर 21 है वह कौन सी संख्या है जो प्रतेक संख्या का गुड़न खंड होती है वह कौन सी संख्या है जो प्रतेक संख्या का गुड़न खंड होती है तो वह संख्या एक होगी जो प्रतेक संख्या का गुड़न खंड होती है यह एक ऐसी संख्या है जो प्रतेक संख्या का गुड़न खंड होती है धन्यवार